Hello friends, welcome to Teachers Empire. आज की इस वीडियो लेक्चर में इस होली के दिन मैं आपको बताऊंगा कुछ चीज़ें कि क्या आखिरकार अब उत्तराखंड में आने वाली VACANCY का भविष्य है, क्या अब एलटी की VACANCY इस साल आएगी या नहीं आएगी। जो भी बच्चे हमारे, जो भी साथी टी-, टीचिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, स्पेशली उत्तराखंड के सपने देख के, क्या उनके सपने पूरे होंगे या नहीं, और कब तक और क्यों इसी साल VACANCY आएगी और क्यों ये VACANCY अगले साल डिले होगी। तो ये इन सभी बातों के मैं आपको आंसर दूंगा। इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखना, लेकिन आपको वीडियो पूरी देखनी पड़ेगी। किसी को अगर लगता है कि चीज़ें हमारे काम की नहीं हैं तो वो वीडियो को स्किप भी कर सकता है, नहीं भी देख सकता है, ठीक है। क्योंकि आपको पता है TEACHER'S EMPIRE हमेशा ऑथेंटिक न्यूज़ ही आपके पास लाया है, चाहे वो आपके रिजल्ट से रिलेटेड हो। ऑथेंटिक का मतलब ये कि जैसा हमको बताया गया और किसी अच्छे सोर्स के माध्यम से बताया गया वही हमने आपको बताया है। कुछ भी चीज़ें अपने मन से हमने नहीं बोली हैं, चाहे फिर वो आपका TEACHER'S EMPIRE का इंग्लिश के सब्जेक्ट की मेरिट का प्रेडिक्शन हो, या चाहे फिर आपका रिजल्ट का प्रेडिक्शन हो, और चाहे फिर आपका 20% या 25% पदवृद्धि को लेके जो भी प्रेडिक्शन किया गया था 10 जगह से खबरें लेने के बाद ही किया गया था, ठीक है। तो आज मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप लोग पहले ही वीडियो को स्किप कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि इसमें कुछ भी ऑथेंटिक जानकारी नहीं मिलने वाली है, ठीक है। आपको पता है कि पिछले एक महीने से एक आपका पोस्ट जो कि हिंदुस्तान अखबार में छपी थी कि एलटी के पद इसी साल आ सकते हैं, आपने वो पोस्ट भी देखी होगी। तो इस वीडियो में मैं आपको कुछ क्वेश्चन के जवाब दूंगा, जैसे उत्तराखंड में एलटी की VACANCY आखिर कब तक आएगी और क्यों आएगी और इसी साल क्यों आएगी और अगले साल क्यों जाएगी, और दूसरा क्या आने वाली है VACANCY, हाँ या ना में भी मैं आपको जवाब दे दूंगा, ठीक है। तो, तो आप वीडियो को आप एंड तक जरूर आप देखिएगा। तो पहले मैं बढ़ता हूँ उस अखबार की कटिंग की ओर, जिसकी वजह से फिर से एक एलटी की सुगबुगाहट शुरू हो चुकी थी उन सभी अभ्यर्थियों के बीच में जो भी आपका टीचिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उत्तराखंड को लेके, ठीक है। तो चलिए मैं बढ़ता हूँ उस न्यूज़पेपर कटिंग की ओर। तो ये वो न्यूज़पेपर कटिंग है जो कि आपको हिंदुस्तान के अखबारों में देखने को मिली होगी कि 1300 से ज़्यादा एलटी के शिक्षकों की होगी भर्ती, ठीक है। और ये जो खबर थी ये आपका शिक्षा निदेशालय से ही, शिक्षा निदेशालय का ही आपको रेफरेंस इसमें दिया गया था हिंदुस्तान अखबार के द्वारा। लेकिन इसमें है क्या, इसमें कहा गया कि अभी चुनाव की वजह से आयोग अभी खुलकर बात नहीं कर रहा है, इसलिए आयोग ने बस इतना जरूर बताया कि आयोग के स्तर पर भर्ती का प्रस्ताव बनाया जा रहा है। अगर मैं इसके आगे की लाइन पढ़ूँ, सूत्रों के अनुसार एलटी शिक्षकों के प्रमोशन को लेकर पूर्व में लोक सेवा आयोग को भेजे गए प्रस्ताव पर आयोग ने कुछ जानकारियां मांगी थी। आयोग की आपत्तियों का समाधान करते हुए प्रमोशन का संशोधित प्रस्ताव सरकार को भेज दिया गया है। अब बस आप इसी पैराग्राफ में आप रहिएगा और आप इन्हीं लाइनों को अगर आप ढंग से देखें तो इसमें लिखा गया है, आप साफ-साफ देख पा रहे होंगे कि एलटी शिक्षकों के प्रमोशन को लेकर पूर्व में लोक सेवा आयोग को भेजे गए प्रस्ताव पर आयोग ने कुछ जानकारियां मांगी थी। अभी कौन से आयोग ने मांगी थी? लोक सेवा आयोग ने। और आयोग की आ-, आपत्तियों का समाधान करते हुए प्रमोशन का संशोधित प्रस्ताव सरकार को भेज दिया गया है और ये बात बिल्कुल सत्य भी है। मैं ये क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि देखिए इन चीज़ों को डिपार्टमेंटल लोग जानते हैं। डिपार्टमेंटल लोग का मतलब जो आपका जैसे आपका शिक्षा अ, विभाग का जो आपका हेड ऑफिस है आपका नैनीताल में है और दूसरा आपका पौड़ी गढ़वाल में है, जहाँ के आपका सेक्रेटरी लेवल के जहाँ ऑफिसर बैठते हैं, तो वो लोग इनको जानते हैं। और वहाँ से जो इन्फॉर्मेशन मिली वो मुझे ये मिली है कि वास्तव में आपका जो ये जो आपत्ति आयोग को भेज दी गई है ये बिल्कुल सही बात है। जो संशोधित प्रस्ताव है ये भी सरकार को भेज दिया गया है। लेकिन अब कुछ लोग ये कह रहे हैं कि भैया प्रमोशन तो होंगे ही होंगे क्योंकि आयोग को प्रस्ताव भेज दिया गया है।
कुछ कुछ डिपार्टमेंटल लोगों से जब मेरी बात हुई तो उनका ये कहना था कि ये तो नियम ही होता है कि जैसे जब आपका ये मार्च या अप्रैल में जब रिटायरमेंट होते हैं टीचरों के, जिनको हम लोग कहते हैं आपका स्पेन रिटायरमेंट कहते हैं या उनके लिए कुछ टर्मोलॉजी यूज़ होती है, तो जो इस तरीके का जो आपका रिटायरमेंट होता है शिक्षकों का मार्च अप्रैल के समय में, तो इनका प्रस्ताव छः महीने पहले ही, दो चीज़ों का प्रस्ताव, एक तो आपका रिटायरमेंट का प्रस्ताव कि भैया कौन कितने लोग और कितनी संख्या में रिटायरमेंट होने वाले हैं, किस विद्यालय से कौन को रिटायरमेंट होने वाला है, तो ये छः महीने पहले भेज दिया जाता है। दूसरा, कितने लोगों के प्रमोशन होने हैं, यानी क्योंकि आपको पता है बहुत सारी जगह से प्रिंसिपल भी रिटायर होंगे तो आपका लेक्चरर वालों को भैया प्रिंसिपल बनाएंगे, और जो आपके प्रिंसिपल होंगे फिर या तो आपको उनको आपको ये लोग आपका डी I S office में उनको भेजते हैं, या तो फिर उनको बेसिक बेसिक शिक्षा अधिकारी, खंड शिक्षा अधिकारी या इस तरीके के जो इन शिक्षा विभाग में प्रमोशन होते हैं वो इस समय पे होते हैं। तो इसलिए पूरा ब्यौरा छः महीने पहले ही भेजना होता है, इसमें कोई भी नई बात नहीं है। इस बात को आप बिल्कुल गांठ बांध लें कि हाँ, शिक्षकों के प्रमोशन को लेकर प्रस्ताव भी भेज दिए गए हैं और ट्रांसफ़र को लेके भी जो जो भी इनकी कागजी कार्रवाई होती है वो पूरी कर दी गई है, क्योंकि वो छः महीने पहले ही करनी होती है नियम के अनुसार। अब मेरे कहने का पूरा भावार्थ आप ही समझें कि पूरा अगर मैं इसको समराइज़ करूं, मेरे कहने का ये मतलब है कि ये सभी चीज़ें तो कर दी गई हैं, किसकी तरफ से, सरकार की तरफ से भी और आयोग की तरफ से। अब बात आती कहाँ पे और बात कहाँ पे अटक रही है भर्तियों को लेके। अब अगर मैं आपको बताऊं, जो भर्तियों के लेके जो बात अटक रही है वो यहाँ पे अटक रही है कि अभी आपको पता है कि मार्च अप्रैल के समय में अभी एग्ज़ाम होने हैं, बोर्ड एग्ज़ाम होने हैं। तो आप मान के चलिए कि मार्च अप्रैल में आपके बोर्ड एग्ज़ाम बिल्कुल संपन्न कराए जाएंगे बिल्कुल अच्छे तरीके से। अब मार्च अप्रैल में एग्ज़ाम हो जाएंगे तो फिर आपका मई जून जुलाई तक इनका मूल्यांकन होता है कॉपियों का, ठीक है। मई जून जुलाई तक कॉपियों का मूल्यांकन होता है। तो जो भी डिपार्टमेंटल लोग हैं, जो भी डिपार्टमेंटल अधिकारी हैं, ये आपका मई जून जुलाई तक कॉपी को मूल्यांकन में, रिजल्ट बनाने में और पूरा डेटा तैयार करने में लगे रहते हैं। उस समय आप ध्यान रखिएगा, कोई भी प्रमोशन पे ध्यान नहीं देने वाला, कोई भी अपने ट्रांसफ़र पे ध्यान नहीं देने वाला, कोई भी आपका ये ध्यान नहीं देने वाला कि मेरा रिटायरमेंट होना है या नहीं होना है। जिनका होना होगा वो तो मार्च अप्रैल में होगा ही, लेकिन जो अभी का समय है, आ, कुछ विभागी लोगों से जब मेरी बात हुई तो वो लोग जो शिक्षक संघ वाले होते हैं उनको अच्छा पता रहता है इन चीज़ों के बारे में। तो उनका ये कहना था कि अभी आपका मार्च अप्रैल तक तो हमारे एग्ज़ाम होंगे, ठीक है, मार्च अप्रैल तक जो भी आपके बोर्ड वगैरह के एग्ज़ाम होने हैं, ठीक है, और इसके बाद जो अदर क्लासेस के एग्ज़ाम है, आपको पता है स्कूल में बहुत सारे काम होते हैं, तो उनका ये कहना था कि हम लोग मूल्यांकन में व्यस्त रहेंगे जुलाई तक, ठीक है, जो आपकी मूल्यांकन की प्रक्रिया होती है उसमें ये लोग जुलाई तक व्यस्त रहेंगे। अब यहाँ पे पेंच कहाँ पे अड़ता है कि एल टी के एल टी की VACANCY का इससे क्या संबंध है। संबंध ये है कि जो आपके शिक्षक महासंघ होते हैं उनके भी अभी चुनाव होने हैं, और जो भी शिक्षा विभाग में जो चीज़ें होती हैं या जो चीज़ें होनी है या नहीं होनी है वो सारा शिक्षक महासंघ की कार्रवाई पे डिपेंड करता है। तो अभी शिक्षक महासंघ के चुनाव नहीं हुए हैं, और जब ये मूल्यांकन की प्रक्रिया इनकी जुलाई तक पूरी हो जाएगी, या आपका जैसे जून जुलाई में आपका मान लीजिए कि जैसे जून में अगर पूरी हो जाती है मूल्यांकन की प्रक्रिया, तो फिर इसके बाद अगस्त तक इन शिक्षक महासंघों के चुनाव अलग अलग प्रांतों में या आपका गढ़वाल और कुमाऊं में होने लग जाएंगे। फिर जब इनका महासंघ बन जाएगा, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया, जो आपका प्रमोशन का प्रस्ताव है, जो आपका एलटी के पदों का प्रस्ताव है, वो छः महीने पहले भेजा जाना, ये तो नियम ही है कि जो भी आपके प्रमोशन होने हैं या जो भी रिटायरमेंट होने हैं उनका प्रस्ताव छः महीने पहले आयोग तक भेज दिया जाता है। लेकिन अब कार्रवाई कहाँ से शुरू होगी, और ध्यान रखिएगा प्रमोशन का प्रस्ताव भले ही भेज दिया गया हो, लेकिन आयोग बिना इनके हल्ला गुल्ला करे, यानी बिना धरनेबाजी करे, बिना आपका थोड़ा बहुत ये जो धरना वगैरह ये लोग करते हैं इसको करे, आयोग किसी का भी प्रमोशन नहीं करने वाला है, क्योंकि आयोग को कुछ नहीं आ पड़ी है, ठीक है। और आयोग आराम से काम करता है, आपको पता है। तो आयोग तभी इस काम को सफल बनाएगा जब ये लोग, यानी जो आपके शिक्षक महासंघ के लोग होते हैं, जब ये लोग आपका नारेबाजी करना शुरू करेंगे, स्कूल विद्यालय बंद करना शुरू करेंगे कि आप एलटी के पदों का लेक्चरर में प्रमोशन जल्दी से जल्दी दें, क्योंकि विभागीय अधिकारी का ये कहना था कि काफ़ी समय से प्रमोशन भी रोके गए हैं, तो इस बार तो प्रमोशन होने ही होने हैं, ठीक है। जिनसे भी बात हुई उनका कहना था कि प्रमोशन काफ़ी समय से रोके गए हैं और इस बार प्रमोशन होने ही होने हैं, लेकिन ये इस बार भी लटका देंगे अगर इन लोगों ने, यानी कि इन लोगों ने जो महासंघ, जो शिक्षक महासंघ बने होते हैं, जो इनके अंदर जो, जो भी आपके गुट बने होते हैं नेताओं के, जब तक ये लोग हल्ला गुल्ला नहीं करेंगे तब तक आयोग भी बिल्कुल शांत ही बैठा रहेगा। तो आप ही मान के चलिए कि जून जुलाई तक ये लोग इस तरीके की चीज़ें करना शुरू करेंगे, तब जाके कहीं अगस्त सितंबर तक प्रमोशन होना शुरू होंगे। यानी आपका अगस्त सितंबर तक आपकी जो एलटी वाले हैं वो आपका लेक्चरर में जाने शुरू होंगे, लेक्चरर वाले प्रिंसिपल में, और रिटायरमेंट भी होना शुरू होंगे, और प्रिंसिपल वाले फिर आपका उच्च अधिकारी के लेवल पर जाना शुरू होंगे। कब तक, मैंने आपको बताया अगस्त तक, ठीक है। ये जो संभावना है अगस्त सितंबर तक आप ये मान के चलिए कि प्रमोशन वगैरह की चीज़ें प्रक्रिया पूरी होगी। अब जो उसके बाद जो चीज़ें होती हैं उसके बाद पद रिक्त होंगे, फिर से एक आयोग फिर से आपका अधियाचन मांगेगा विद्यालय से, ये आप देखिएगा ज़रूर होगा। तो फिर उसके बाद अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर तक ये चीज़ें होंगी, ठीक है, कि फिर से आपका आयोग दोबारा टीचरों का ब्यौरा मांगेगा, ठीक है। यानी आप ये मान के चलिए कि नवंबर तक तो ये सब चीज़ें होनी हैं। अब लास्ट जो हमारे पास समय बचता है इस साल का, कि आखिर अगर इस साल एलटी की VACANCY आएंगी तो आएंगी कब, आप ये मान के चलिए कि जो इस साल की जो एलटी की VACANCY अगर आती हैं तो वो आपका दिसंबर तक आएंगी। कब तक आएंगी? दिसंबर तक आपकी एलटी की VACANCY आएंगी। अगर इस बार नहीं आती दिसंबर में तो ये बिल्कुल तय है कि अगले साल शुरुआत में, यानी आपका जनवरी या फरवरी में आपको एलटी की VACANCY देखने ज़रूर मिलेगी, क्योंकि चुनाव, लोकसभा चुनाव भी नज़दीक है, तो ये ऐसे में पूरी की पूरी कोशिश करेंगे कि ये विद्यालय के पूरे के पूरे, पूरे के पूरे शिक्षक दें, ठीक है। तो अब ये डिपेंड करता है इस साल के बच्चों पर जो अभी सेलेक्ट होकर एलटी में विद्यालयों में जा रहे हैं कि वहाँ पे कितनी छात्र संख्या को बढ़ाते हैं। अगर सभी लोग जितने भी हमारे चौदह सौ कैंडिडेट जा रहे हैं, अगर ये एक स्कूल में या आपका एक ब्लॉक में या एक पंचायत में, एक शहर में अगर ये पैंतीस बच्चों को भी बढ़ा देते हैं अपने विद्यालय में लगा के, या जो आसपास के विद्यालय हैं वहाँ पे लगा के अगर ये पैंतीस बच्चों को बढ़ा देते हैं तो कहीं ना कहीं एक टीचर का पद और वहाँ पे जनरेट हो जाएगा। तो इसलिए मेरी इनसे भी रिक्वेस्ट है कि अच्छे से वहाँ पे ईमानदारी से काम करें।
अब जो VACANCY की बात मैं फिर से आपको बता दूं कि भैया जून जुलाई के टाइम पे इनके चुनाव होने शिक्षक महासंघ के, ठीक है, और उसके बाद अगस्त सितंबर तक इनके अध्यक्ष वगैरह बनेंगे। उसके बाद ये लोग आवाज़ उठाएंगे प्रमोशन के लिए, उसके बाद फिर प्रमोशन होंगे तो नवंबर तब तक हो जाएगा। उसके बाद फिर दोबारा आयोग के द्वारा अधियाचन मांगा जाएगा, ब्यौरा मांगा जाएगा। उसके बाद जाके कहीं ना कहीं दिसंबर तक आपको एलटी की VACANCY देखने को मिलेगी, ठीक है। दिसंबर तक आपको एलटी की VACANCY देखने को मिलेगी। अगर दिसंबर में नहीं मिली तो फिर आप अगले साल जनवरी और फरवरी में आप एलटी की VACANCY अवश्य ही देखेंगे, ठीक है। ये आप मान के चलिए कि अवश्य ही आपको अगले साल जनवरी या फरवरी तक एलटी की VACANCY दोबारा देखने को मिल जाएगी। अब VACANCY कितनी होगी, क्या होगी, वो कभी किसी दूसरी वीडियो में होगा। और आप ध्यान रखिए, इतनी जो मैं जितना भी दिमाग दौड़ाता हूँ, जितना से भी बात करता हूँ, उसके बदले अगर आप अपनी असली अंगूठी से अगर आप ये नकली वाला अंगूठा टच कर देंगे तो एक लाइक हो जाएगा। बाकी आपने कुछ नहीं करना है, कोई पेड प्रमोशन नहीं है, कोई कुछ नहीं है। और एक कमेंट आप ज़रूर करके बताएँ कि क्या ये जो इन्फॉर्मेशन थी आपको लगी कि कहीं से ऑथेंटिक है। आप मान के चलिए, फिर से बता दूं, एलटी की VACANCY दिसंबर या जनवरी फरवरी तक ही आएंगी। तो thank you आज की वीडियो के लिए, लाइक करना आप ना भूलें। Thank.